इशा संस्कृति जिस मूल ग्यान को आज वापस ला रही है वो उस संस्कृति का ग्यान है जो कथाओं से भी ज्यादा पुरानी है इस संस्कृति का लक्ष था इंसानी सिस्टम को उसकी पूरी संभावना तक खिलने में मदद करना इशा संस्कृति में बच्चे ना सिर्फ पढ़ते हैं बलकि इनका गहराई से अभ्यास भी करते हैं इसमें योग विज्यान, आयरवेद, सिद्ध वेद शामिल है भारत में इस संस्कृति में संगीत और नृत्यों को सिर्फ मनुरंजन की तरह नहीं देखा जाता इनसे इंसानी बुद्धी बहुत ही सुन्दर तरीके से तेज होती है और खिलती है संस्कृत भाषा में ध्वानी के स्तर पर ये संभावना है कि इससे सिस्टम में ध्वानी के सबसे ज्यादा कंपन पैदा हो सकते हैं और इनसानी सिस्टम अपनी उच्चतम शमता तक सकरिय हो सकता है कलरी सभी युद्ध कलाओं का स्तरोत है इस युद्ध कला का संबंध सिर्फ लड़ने से नहीं है इसका लक्ष इंसान को उस शमता तक पहुँचाना है कि वो लड़ने की जरूरत से ही परे चला जाए ऐसी शमता और समगरता के लोग तयार करना ऐसी पीड़ी बनाना जो वर्तमान पीड़ी से ज्यादा त्रिप्त और आनंद में है इशा संस्कृती एक कदम है ये उस दिशा में एक अनूठा और अपूर्व कदम है ये बच्चे युनिवर्स्टी के लिए तयार नहीं किये जा रहे है इन्हें युनिवर्स के लिए तयार किया जा रहा है